असलाम उलीकूम उमीदें आप सब खहरी असे होंगे कल मैंने आपको बेक की फेमिली की वीडियो बना के दिखाए थी लेकिन आज मैं आपको फिर से बता रही हूं कि बेक की फॉर्मेशन क्या है बेक को किस तरह से बनाना है यह देखे मैं स्टेप बार बनाऊँगी पॉइं की शेप है ठीक है अब यह देखें बे बनानी है दुबारा से देखें अब मैं इसको बगायर बताए बना रही हूं तो यह देखें नेटनस नजर आ रही है यही बात है अगर हम किसी चीज़ को कंटिनियूसली उसके मिदार में मतलब के उसके स्पीड में कोई कमी नहीं करते इसको स्टॉप नहीं करते तो वह एड़ दा एंड ब्यूटिफुल होता है लेकिन अगर हम कोई चीज़ रुक रुक के करते हैं मतलब कंटिनियूसली नहीं करते लगतार नहीं करते तो इसमें खुबसूरती पैदा नहीं होती अब मेरे पहले बे और दूसरे बे से आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी तैंक्स वर वाचिंग अलाहाफिस ख्याल रखेगा दुआउं में हमें भी आदर रखेगा